साथियों, एक बार फिर से आप सब लोगों का एक नई वीडियो में स्वागत करते हैं। और आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे John Milton, John Milton की बायोग्राफी के बारे में। और John Milton की जो बायोग्राफी सीखेंगे इस ये एकदम हिंदी में होगी और इससे पहले मैं हिंदी और इंग्लिश में एक बायोग्राफी इनकी बना चुका हूँ। इनके ऊपर ये हमारी दूसरी वीडियो है। अगर पहली वाली वीडियो नहीं देखी है तो एक बार जा कर के उसको ज़रूर देख लीजिएगा। एक चीज़ और बता दूँ कि TGT PGT का एग्ज़ाम एकदम नज़दीक ही है। आप लोगों को मैंने एक वीडियो बनाई है, उसको देखिएगा। उसमें न्यूज़पेपर दिया गया है, सॉफ्टवेयर भी बन करके तैयार हो गया है, फीस भी अब पहले से ज़्यादा बढ़ा दी गई है, तो इसीलिए अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए दोस्तों। तो चलो हम शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसको अंत तक जरूर देखिएगा। John Milton का जन्म कब हुआ? मेरा कहने का मतलब John Milton का जन्म कब हुआ? 1608 में, और इनकी मृत्यु हो गई थी 1674 में। हम कह सकते हैं इनका जो जन्म 9 दिसंबर 1608 को हुआ था। कहाँ हुआ? ब्रेड स्ट्रीट Cheapside London England में। ब्रेड स्ट्रीट Cheapside London England में John Milton का जन्म हुआ। इनकी दोस्तों डेथ कहाँ हुई? 8 नवंबर 1674 को लगभग पैंसठ वर्ष की आयु में, लगभग पैंसठ वर्ष की आयु में बन हिल, कहाँ हुई थी? बन हिल लंदन में, बन हिल लंदन इंग्लैंड में हुई थी। और इनके पिता का नाम क्या था? इनके पिता का भी नाम John Milton था। ध्यान दीजिएगा, हम ये कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि इनके पिता का नाम जो है सीनियर John Milton था और इनकी माता का नाम Sarah Jeffrey था। क्या था? इनकी माता का नाम Sarah Jeffrey था। इनकी शिक्षा जो है वो सेंट पॉल स्कूल लंदन में हुई और कहाँ हुई? University of Cambridge and Christ College Cambridge, इस जगह पर इनकी शिक्षा दीक्षा हुई। इन्होंने इनकी स्पाउसेस तीन पत्नियां थीं, इन्होंने तीन शादी की। 1642 में इन्होंने मैरी पॉवेल से शादी की, इसके बाद 1656 में कैथरीन वुडकॉक से शादी की और 1653 में इन्होंने एलिजाबेथ मिनसोल, मिनसोल से शादी की। तो किससे? 1642 में मैरी पॉवेल से, 1656 में कैथरीन वुडकॉक से शादी की और 1663 में एलिजाबेथ मिलसोल, मिनसोल से शादी की। इसके बाद इनका ऑक्यूपेशन, इनको ज़्यादातर okay Elizabeth belated Elizabethan poet कहा जाता है। John Milton को क्या बोला जाता है? बिलेटेड एलिजाबेथन पोइट बोला जाता है। पंपलेटर थे, इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत ही दोस्तों पंपलेट से, पंपलेटर के रूप में की थी। ये एक हिस्टोरियन यानी कि एक इतिहासकार भी हैं और a civil servant of a common Commonwealth of England under the Oliver Cromwell. ये पॉइंट जरूर याद रखिएगा दोस्तों। इसके बाद हम बात करेंगे कि 1625 से लेकर के 1660 का जो पीरियड था दोस्तों वो किस नाम से जाना जाता है? Known as the age of Milton. किस नाम से? TGT 2005 में पूछा गया है कि 1625 से लेकर के 1660 के बीच का जो एज थी, ओके, वो एज ऑफ मिल्टन के नाम से जानी जाती है। इसके बाद दोस्तों हम शुरू करते हैं इनकी बायोग्राफी यानी कि survey of a John Milton's life. तो इनके जीवन परिचय में देखिएगा, बहुत प्यार से पढ़ते रहिए, आनंद आएगा, मजा आएगा। वीडियो को अंत तक देखिए। देखिए मैं आपकी तैयारी को जितना सरल बना सकता हूं उतना सरल बनाने का प्रयत्न कर रहा हूं। सबसे पहले मैं हिंदी में बताऊंगा, हिंदी में इनके कैरेक्टर को अपनी भाषा में अच्छे से समझ लीजिए। इसके बाद इसका इंग्लिश भी हमने दिया है ट्रांसलेशन, यानी कि हर तरीके से जिस तरीके से आपको वीडियो यहाँ पर देखना है उस तरीके से देखिएगा, लेकिन बशर्ते हमारी TGT PGT इस बार क्लियर होना चाहिए हर हाल में, और हम हर हाल में आपकी मदद करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो में John Milton जी बहुत महान कवि थे, यह बात हम सभी जानते हैं। ये बात हम सभी से छुपी नहीं है कि John Milton जो हैं इंग्लैंड के बहुत ही फेमस कवि थे। इनका जन्म 9 सितंबर सन 1608 को कहाँ हुआ? ब्रेड स्ट्रीट लंदन में हुआ था। फिर एक बार बोल दो, ब्रेड स्ट्रीट लंदन में। आपने कॉपी कलम नहीं उठाई है, नोट्स बनाना चाहते हो तो नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए। ओके, इनकी माता का नाम क्या था? Sarah Jeffrey था। इनकी माता का नाम Sarah Jeffrey था। और जो Sarah Jeffrey इनकी माता थी वो बहुत ही सभ्य, शालीन और सामाजिक रूप से प्रतिष्ठित महिला थी। और इनके पिता सीनियर John Milton, यानी कि इनके पिता का भी नाम क्या था? John Milton था। हम इस नाम से कह सकते हैं सीनियर John Milton थे। ओके, इनको हमें सीनियर मिल्टन कहते हैं। इनको हम क्या, किस नाम से? सीनियर John Milton के नाम से भी पुकारते हैं। वे लंदन के समृद्ध मुंशी, मुंशी से मतलब होता है ओके scrivener, ओके, एक बहुत ही scrivener थे, लेखा जोखा रखने वाले मुंशी थे। और ऐसा कहा जाता है कि जब ये Oxford में विद्यार्थी थे तो ये puritan संप्रदाय में शामिल हो गए और इनके पिता RichardMilton ओके के द्वारा उत्तराधिकारी होने के अधिकार से वंचित कर दिया गया। वे विद्वान, व्यापारी, धर्म और राजनीति में असली puritan होते हुए महान संगीतज्ञ भी थे। इनके पिताजी Sarah Jeffrey से शादी करने के बाद आर्थिक क्षेत्र में बहुत सफल हुए। यानी कि जो इनके पिताजी थे उन्होंने जब इनकी माँ Sarah Jeffrey से शादी की तो ये जो है आर्थिक क्षेत्र में, इकोनॉमिक फील्ड में बहुत ज़्यादा सफल हुए, सक्सेस हुए दोस्तों। इसके बाद John Milton को कोचिंग भी दी जाती थी, ये पढ़ने भी जाते थे और इनके कोच का नाम था थॉमस यंग। क्या नाम था इनके कोच का जो इनको कोचिंग प्रोवाइड करते थे? थॉमस यंग, जो सेंट एंड्रयू कॉलेज से एमए थे। यानी कि जो इनको कोचिंग देते थे थॉमस यंग, उन्होंने सेंट एंड्रयू कॉलेज से एमए कर रखा था। ये शारीरिक रूप से मध्यम कद के व्यक्ति थे। जो John Milton थे वो शारीरिक रूप से मध्यम कद के व्यक्ति थे। इनके बाल लाल भूरे रंग के थे, इनका चेहरा अंडाकार था, इनकी आंखें स्लेटी कलर की थीं। तो सब बात समझ में आ गई बेहतरीन तरीके से। इनके बाल लाल भूरे रंग के थे, इनका चेहरा अंडाकार था, आंखें स्लेटी कलर की थीं और वर्ण बहुत सुंदर था। That means इनकी छवि बहुत प्यारी और मनमोहक थी दोस्तों। इसलिए आपको लेडी ऑफ क्राइस्ट कॉलेज भी कहा जाता था, इसीलिए John Milton को लेडी ऑफ क्राइस्ट कॉलेज के नाम से भी पुकारा जाता है। ये इनका निकनेम समझ लीजिए दोस्तों, और ये पूछा भी जा चुका है। ऐसा कहा जाता है कि मिल्टन बहुत मेहनत से पढ़ते थे, रात में 12 से 1 बजे के बाद ही सोते थे। पढ़े बहुत ज़्यादा मेहनत से पढ़ाई करते थे और रात को लगभग वो 12 से 1 बजे के बाद ही सोते थे दोस्तों। अब हम अगर बात करें अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद 1625 में क्राइस्ट, देखो एक एक पॉइंट को याद रखना, मज़े से पढ़ते रहना, ठीक है। क्राइस्ट कॉलेज कैम्ब्रिज, कब? 1625 में क्राइस्ट कॉलेज कैम्ब्रिज में जो है John Milton ने बीए में प्रवेश लिया और इन्होंने अपने बीए की डिग्री जो है 1629 में पूरी कर ली। कब? 1629 में। और 1629 में जब ये बीए की डिग्री कर रहे थे तभी इन्होंने अपनी पहली कविता morning of the Christ nativity को भी लिखा था दोस्तों। ओके, इसके बाद इन्होंने अपने बीए की डिग्री 1629 में पूरी की और 24 सम्मानित स्नातकों में चौथा स्थान हासिल किया। यानी कि इनके पूरे कॉलेज भर में लगभग चौंतीस चौबीस विद्यार्थी रहे होंगे और उनमें से इनको कौन सा स्थान हासिल हुआ? चौथा स्थान हासिल हुआ। इन्होंने अपना एमए 1632 में पूरा किया, बीए की डिग्री 1629 में, एमए की डिग्री 1632 में। और इसी वर्ष इनको कॉलेज के एक कोच, एक टीचर थे, उनसे झगड़ा होने के कारण इनको स्कूल से निष्कासित कर दिया गया, अर्थात स्कूल से इनको निकाल दिया गया दोस्तों।
कैम्ब्रिज में मिल्टन की एडवर्ड किंग से अच्छी बनती थी, यानी कि जब ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में थे तब इनकी ओके एडवर्ड किंग इनके बहुत अच्छे दोस्त बन गए और उनसे इनकी बहुत अच्छी पटती थी, जिसके लिए इन्होंने लैसिडस की रचना की। कब ये एक जो लैसिडस है वो एक पॉस्चरल एलेजी है दोस्तों, और ये अपने दोस्त एंड ओके दोस्त की मृत्यु से दुखी होकर के इस कविता की रचना की। 1634 में इन्होंने द मास्क ऑफ कॉमर्स की रचना की। देखो ध्यान से बस सुनते जाना। 1634 में इन्होंने द मास्क ऑफ कॉमर्स की रचना की, ओके, जिसको लुडो कैस्टेल में the Earl of okay Bridgewater, फिर से ये वर्ड याद रखना, लूडो कैस्टेल में the earl of Bridgewater और उनके दोस्तों के समक्ष प्रस्तुत होना था, और उनके दोस्तों के समक्ष प्रस्तुत होना था, अपीयर होना था। इसको द ट्रम्प ऑफ वर्चू के नाम से भी जाना जाता है। ये शब्द भी याद रखना साथियों। क्या एक एक पॉइंट अपना नोट डाउन कर लो, कॉपी पे निकाल लो, ओके, क्योंकि जब तक आप अपनी भाषा में अपनी लैंग्वेज में डे बाय डे जो लैंग्वेज हम लोग यूज करते हैं उसमें अच्छे तरीके से नहीं समझ लेते तब तक वो चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर नहीं होंगी। के नाम से जाना, यानी कि द ट्रम्प ऑफ वर्चू के नाम से भी जाना जाता है। कॉमर्स सदाचार की शुचिता और शुद्धता पर बल देता है। जो कॉमर्स था वो सदा, सदाचार की शुचिता और शुद्धता पर बल देता है। आपने कैम्ब्रिज के समय ही, जब ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में थे उसी समय इन्होंने एल एलेग्रो और एल पेंसेरसो, क्या एल एलेग्रो और एल पेंसेरसो की रचना की। एल एलेग्रो का मतलब होता है साथियों खुशहाल व्यक्ति। एल एलेग्रो का मतलब होता है खुशहाल व्यक्ति, जबकि एल पेंसेरसो का मतलब होता है उदास व्यक्ति, दुखी व्यक्ति। इन्हें दो जुड़वा रचनाओं के नाम से भी जाना जाता है, अर्थात इनको जो है जुड़वा सिस्टर, जुड़वा रचनाओं के नाम से में अपने मानव जाति के दो आवेगों के बीच तुलना और विभाजन का वर्णन किया गया है। अब तो समझ आ गया। नेक्स्ट, अब कहाँ पहुँचे हम लोग? 1632 में। 1632 के बाद इन्होंने हैमर स्मिथ, किसने 1632 के बाद John Milton ने हैमर स्मिथ में अपने पैतृक घर पर रहने लगे। इनका एक पैतृक घर कहाँ था? हैमर स्मिथ में स्थित था। ओके, और ये वहाँ रहने लगे। यहाँ पर John Milton ने हॉर्टन बार्कशायर में भी रहे। ओके, आप हॉर्टन एक जगह का नाम है जो कि बर्कशायर में भी रहे। हॉर्टन बर्कशायर ये जगह के नाम है, में भी रहे और छः वर्ष तक खुद से ही मेहनत से, खुद से ही मेहनत से अध्ययन किया और इन्होंने theology, philosophy, history, politics, literature and science में बहुत ज़्यादा मेहनत करके अध्ययन किया। और एक बात ये भी कहा जाता है कि इंग्लैंड के कवियों में इनको सबसे पढ़ा लिखा और ज्ञानी कवि के रूप में जाना जाता है। इसीलिए आपका नाम ब्रिटेन के विद्वान कवियों में शुमार है। इसलिए John Milton का जो नाम है वो ब्रिटेन के जो है बहुत ही विद्वान कवियों के कवियों के बीच में शुमार है। आप अपने अध्ययन के दौरान भी रचनाएँ करते थे। आपने लैसिडस की रचना सन सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में की। लैसिडस की रचना कब की थी? सोलह सौ सैंतीस में। ये सन याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार TGT और PGT यहाँ तक कि नेट के एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है ये, जो कि एक सुरीला गीत है। ओके, आपने कॉलेज के इनके एक बहुत अच्छे दोस्त थे John Milton के, जिनका नाम था एडवर्ड किंग को समर्पित है ये। अब हम ये कह सकते हैं लैसिडस की रचना सोलह सौ सैंतीस में हुई। लैसिडस क्या है? एक पोस्चरल एलेजी है। ओके, और ये किसकी याददाश्त में लिखी, किसकी मृत्यु से दुखी होकर के लिखी? तो इनके एक कॉलेज के बहुत अच्छे दोस्त थे जिनका नाम था एडवर्ड किंग, उनकी मृत्यु से दुखी होकर के लिखी। अर्थात हम ये भी कह सकते हैं कि लैसिडस जो सोलह सौ सैंतीस में लिखी ये कविता, ये पोस्चरल एलेजी इन्होंने अपने कॉलेज के दोस्त एडवर्ड किंग को समर्पित कर दी। ये आपकी अंतिम हॉर्टन पोइम है, क्योंकि हॉर्टन पीरियड जो चला था वो सोलह सौ बत्तीस से लेकर के लगभग सोलह सौ अड़तीस ईस्वी तक चला, क्योंकि छः सालों तक ये हॉर्टन नामक जगह पर रहे और उस जगह पर रह करके जिन रचनाओं की, जिन जो वर्क इन वर्क की ओके रचना की, जिन कृतियों की इन्होंने रचना की वो हॉर्टन पोएम्स कहलाई। तो हम ये कह सकते हैं कि लैसिडस जो कि सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में रची गई, ये हॉर्टन की लास्ट पोएम है। इनकी John Milton की पेरिस में मित्रता ओके ग्रोटियस से हुई। पेरिस में किससे हो गई? ग्रोटियस से हो गई, जो कि देश से निष्कासित थे और डच विद्वान थे बहुत अच्छे। और जब John Milton ने फ्लो, जब ये John Milton जो है फ्लोरेंस में थे, कहाँ एक जगह है फ्लोरेंस, वहाँ थे, तब इनकी मित्रता गैलीलियो से हुई। आपकी ये दोनों मित्रताएं John Milton की काफ़ी उपयोगी साबित हुई। यानी कि हॉर्टन पोइम है, कौन सी इनकी अंतिम हॉर्टन पोइम है, लैसिडस है। ओके, इनकी पेरिस में मित्रता हो जाती है, किससे? ग्रोटियस से हो जाती है। और ग्रोटियस को देश से निष्कासित, देश निकाला दे दिया जा चुका है। और ग्रोटियस कौन थे? एक डच विद्वान थे। जब आ, जब John Milton जो है वो फ्लोरेंस में थे, फ्लोरेंस की यात्रा पर थे, तब इनकी दोस्ती हो गई थी गैलीलियो से। और ये दोनों मित्रताएं, दोनों दोस्ती इनकी बहुत, इनके जीवन में बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित हुई दोस्तों। इसके बाद हम बात करेंगे, इन्होंने सोलह सौ उनतालीस से बयालीस के बीच में चार ड्राफ्ट की रचना की। ओके, जिसमें एडम अनपैरा अनपैराडाइज्ड भी कहते हैं। ओके, जिसको क्या कहते हैं? एडम अनपैराडाइज्ड भी कहते हैं। इन्होंने प्राइवेट स्कूल मास्टर का जॉब चुना और अपने भांजों को शिक्षित किया। इसके बाद सोलह सौ बयालीस में इन्होंने, किसने? John Milton ने मैनर हाउस जो है घूमने गए। कहाँ गए? मैनर हाउस घूमने के लिए गए। और वहाँ से जब ये मैनर हाउस में घूमने के लिए गए तो वहाँ अपनी उम्र से लगभग आधी, अपनी उम्र के आधी उम्र की लड़की जिसकी उम्र 16 साल की दुल्हन मैरी पॉवेल को साथ लेकर लौटे। अर्थात अपनी 16 साल की एक लड़की थी जिसका नाम था मैरी पॉवेल, उससे इन्होंने शादी कर ली। कब, कहाँ घूमने गए थे? मैनर हाउस में। कब? 1642 में दोस्तों। अगर मैं बात करूं तो इनकी तीन शादियां हुई थी John Milton की। ओके, जिसमें से पहली शादी 1643 में मैरी पॉवेल के साथ हुई थी। ओके, जो कि रिचर्ड पॉवेल की पुत्री थी। मैरी पॉवेल किसकी? मैरी पॉवेल किसकी पुत्री थी? नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ओके, रिचर्ड पॉवेल की पुत्री थी, जो कि एक रिहायशी घुड़सवार थे, यानी कि ये भी लंदन के बहुत ही रिहायशी इलाके में रहने वाले एक रिहायशी जो है, <clears throat> यानी कि बहुत पैसे वाले थे। और मैरी पॉवेल जिनसे इनकी शादी हुई थी John Milton की, बहुत ही सुंदर कन्या थी, बहुत अट्रैक्टिव, प्यारी, ओके, मन को लुभाने वाली कन्या थी। लेकिन अफसोस ये शादी असफल साबित हुई, यानी कि इनका ये खूबसूरत लम्हे, ये खूबसूरत जोड़ा बहुत दिनों तक नहीं टिक सका। और ये जो है अफसोस ये हुआ कि इनकी शादी बहुत ज़्यादा सफल नहीं हुई, अर्थात असफल शादी हुई। मैरी पैंतीस।
के स्कूल मास्टर के साथ सामंजस्य नहीं बिठा पाई, क्योंकि दोस्तों John Milton 35 वर्ष की आयु के थे और John Milton ने जिस लड़की से शादी की वो 16 वर्ष की सुंदर कन्या थी, उससे इन्होंने शादी की। तो बहुत ज़्यादा एज डिफरेंस होने की वजह से जो मैरी पॉवेल थी वो इन स्कूल मास्टर यानी कि हम कह सकते हैं John Milton के साथ बहुत अच्छा सामंजस्य नहीं बिठा पाई और एक महीने बाद ही वह अपने मायके लौट गईं। एक महीने बाद ही वह अपने मायके लौट गईं और 1645 में वह वापस आईं। इसके बाद फिर वह कब वापस आई? तैंतालीस में शादी हुई। तैंतालीस में शादी होने के बाद लगभग एक महीने तक John Milton के साथ रहीं और एक महीने John Milton के साथ रहने के बाद फिर ये अपने मायके चली गई। तो लगभग दो साल बाद 1645 में ये वापस आई। और मैरी ने जब ये वापस आई तो मैरी ने तीन बच्चियों को जन्म दिया था, जिनका क्रमशः नाम क्या था? एक का नाम था बेटा एनी, एनी 1646 में जन्म हुआ। इसके बाद मैरी का 1648 में जन्म हुआ और डिबोरा का 2 मई सोलह सौ बावन को जन्म हुआ था। ओके, मैरी ने एक पुत्र को भी जन्म दिया था जिसका नाम जॉन, यानी कि 16 मार्च सो-, 16 मार्च सोलह सौ इक्यावन में जन्म दिया था। ओके, और शस्यावस्था में ही जून सोलह सौ बावन में जॉन का यानी कि इनके इकलौते पुत्र का देहांत हो गया और वो मर गया। ये बेटा नोटेड पॉइंट हैं कि जो मैरी उन्नीस सोलह सौ पैंतालीस में वापस आई, उन्होंने तीन बच्चियों को जन्म दिया। पहले का नाम था एनी, दूसरे का नाम था मैरी, तीसरे का नाम था डिबोरा। और इसके बाद मैरी ने एक पुत्र को भी जन्म दिया था जिसका नाम था जॉन। और जॉन बहुत ज़्यादा दिनों तक इस दुनिया में जीवित नहीं रहा। और जून सोलह मार्च को जॉन का जन्म हुआ और जून सोलह मार्च उन्नीस सौ सोलह सौ इक्यावन में और जून सोलह सौ बावन में जॉन की भी मृत्यु हो जाती है। अब आप 1650 में, अब एज धीरे धीरे John Milton की भी एज बढ़ती जा रही है। लगभग 1650 की आयु में ये पहुंच चुके, इनकी एक आंख से अंधे हो चुके हैं पूरी तरीके से 1650 में। ओके, डॉक्टर ने मना करने के बावजूद John Milton ने आराम नहीं किया कि क्योंकि ये ने एक आंख, आंख से अब इनको बिल्कुल भी नहीं दिखता था, लेकिन इन्होंने बिल्कुल भी आराम नहीं किया। डॉक्टर ने सलाह दी कि अब आपको आराम की ज़रूरत है, आपकी आँखों को आराम की ज़रूरत है, लेकिन यह लगातार काम करते रहे और लेखन में लगातार कठिन मेहनत करते रहे। जब मिल्टन सोलह सौ बावन में पूर्ण तरीके से टोटली ब्लाइंड हो गए, पूरी तरीके से अंधे हो गए। ओके, उसके एक साल बाद मैरी पॉवेल की मृत्यु सोलह सौ तिरपन में डिलीवरी की कॉम्प्लिकेशन के कारण हो गई। यानी कि मैरी पॉवेल की कब? सोलह सौ तिरपन में डिलीवरी की कुछ कॉम्प्लिकेशन थी और डिलीवरी के टाइम पर ही उनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। अब इतना समझ आ गया। ओके, और सोलह सौ बावन में इनकी जो है ग्लोकोमा नामक बीमारी के कारण इनके आंखों की रोशनी चली जाती है। ये तीनों बेटियां बड़ी हुईं तो सुना, यानी कि इनकी ये तीनों बेटियां बड़ी तो हुईं, लेकिन सुना जाता है कि John Milton उनके साथ रिश्ता बेमन से रखते थे, अर्थात बहुत अच्छा रिश्ता अपनी बेटियों के साथ नहीं था। इसके बाद सोलह सौ चवालीस में इन्होंने एक बहुत famous okay parliament for freedom of the press के पर टिप्पणी करते हुए उसकी, उसके लिए बेहतर तरीके से उसके बारे में लिखा और उस कृति का, उस रचना का नाम था एरोपिजेटिका। क्या नाम था? एरोपिजेटिका नाम की रचना की, जो कि parliament for freedom of the press के नाम एक संबोधन था, एक एड्रेस था। ओके, तो एरोपिजेटिका इन्होंने लिखी, इंपॉर्टेंट है। कब लिखी? सोलह सौ चवालीस में। और ये किस पर व्यंग था इनका, क्रिटिसाइज कर, तो parliament for freedom of the press के नाम एक संबोधन है। ओके, जब John Milton ने the defence of the English people को लिख रहे थे, यानी कि जब John Milton एक और अन्य कृति को लिख रहे थे, एक अन्य और वर्क को लिख रहे थे जिसका नाम था साथियों the defence of the English people लिख रहे थे, तो पूर्णतया अंधे हो गए। कभी-कभी पूछा जा सकता है कौन सा वर्क लिखते समय ये पूर्णतया अंधे हो गए, तो defence of the English people. Okay, उन्नीस सोलह सौ चौवन। कहा जाता है कि आपकी आंखें रेटिना जो है वो बिल्कुल भी ख़राब हो गई, या फिर मोतियाबिंद की वजह से, या फिर मोतियाबिंद की वजह से इनकी मृत्यु हो गई। सोलह सौ उनचास में John Milton कॉमनवेल्थ के विदेश मंत्री, विदेश सेक्रेटरी बने। कब? सोलह सौ उनचास में। ये भी पॉइंट रखना कि कॉमनवेल्थ के विदेश सेक्रेटरी John Milton को कब बनाया गया, तो सोलह सौ उनचास में। दूसरी शादी जब इन्होंने की थी तो वो मैरी की मृत्यु के चार साल बाद, यानी कि लगभग तिरपन में या बावन में मैरी की मृत्यु हो गई, उसके चार साल बाद सोलह सौ छप्पन में कैथरीन वुडकॉक के साथ इन्होंने दूसरी शादी कर ली। किसने, कब हुई? सोलह सौ छप्पन में John Milton ने दूसरी शादी कर ली। किसके साथ? कैथरीन वुडकॉक के साथ। लेकिन दुर्भाग्यवश जच्चा बच्चा दोनों की मृत्यु बहुत शीघ्र ही सोलह सौ अट्ठावन में ही हो गई, यानी कि छप्पन में जो है इनकी शादी हुई और अट्ठावन में लगभग दो साल ही कैथरीन वुड के का के साथ ये अपना जीवन यापन कर सके, यानी कि ये हम सफ़र बन करके रह सक, रह सके। उनमें से एक खूबसूरत जोड़ा, एक खूबसूरत जोड़ा जो है वो बिखर गया, जिनमें से एक छूट गया, एक आगे निकल गया। कौन? कैथरीन वुडकॉक जो है वो मर चुकी थी और मृत्यु हो गई थी। अब ये फिर से अकेले रह गए थे। इसके बाद ये तीसरी शादी करते हैं और जब John Milton ये तीसरी शादी करते हैं वो किसके साथ करते हैं? उनका नाम होता है एलिजाबेथ मिंसुल। क्या नाम होता है? एलिजाबेथ मिंसुल। यानी कि ये तीसरी शादी एलिजाबेथ मिल्सुल के साथ करते हैं और कब करते हैं? सोलह सौ तिरसठ में। अट्ठावन में मृत्यु, यानी कि दूसरी पत्नी की पाँच मृत्यु के पाँच साल बाद एलिजाबेथ मिंसुल से सोलह सौ तिरसठ में शादी करते हैं, जो कि चौबीस साल की थी। यानी कि ये बुजुर्ग हो चुके थे अब तक और इन्होंने फिर से अपनी बहुत कम उम्र की लड़की, लगभग चौबीस साल की उम्र की लड़की से शादी कर ली। अब कहा जाता है कि एलिजाबेथ आपसे तीस साल छोटी थी। सोचो, यानी कि इनका जो जोड़ा लगता था, इनका जो पेयर लगता था, वो ऐसा लगता था जैसे कि बाप और बेटी का पेयर हो। कोई भी इनको देख करके हस्बैंड वाइफ नहीं पुकारता था, क्योंकि इन्होंने जो एलिजाबेथ मिंसुल से शादी की थी वो इनसे उम्र में तीस साल छोटी थी। इन दोनों के बीच में जो एज डिफरेंस था वो बहुत ज़्यादा था। इसके बाद साथियों यहाँ पर हम बात करेंगे, इसके बाद साथियों ये John Milton की सबसे चहेती पत्नी थी, यानी कि इनको चाहते बहुत थे John Milton. और John Milton ने अपनी सारी जायदाद एक वसीयत के द्वारा अपनी तीसरी पत्नी, जिनका नाम क्या था, एलिजाबेथ मिंसुल के नाम कर दिया। तो ये अगर मैं अपना दिमाग लगाऊं तो ये कह सकता हूँ ये कोई फेयर शादी नहीं थी, बल्कि अगर एलिजाबेथ मिंसुल ने John Milton से शादी की तो मुझे लगता है कि वो उनकी प्रॉपर्टी को देख करके ही की होगी। अर्थात इसके बाद जब John Milton ने अपनी पूरी प्रॉपर्टी पूरी प्रॉपर्टी की वसीयत एलिजाबेथ मिल्सुल के नाम कर दी, ओके, नाम कर दिया था, लेकिन पहली पत्नी की तीनों बेटियों ने वसीयत को लेकर के विवाद खड़ा कर दिया। जब इन्होंने अपनी तीसरी पत्नी एलिजाबेथ मिल्सुन के नाम वसीयत की तो इनकी पहली पत्नी की जो तीनों बेटियां थीं उन्होंने वसीयत को लेकर के एक नया विवाद खड़ा कर दिया। साथियों, इसके बाद अपनी बहन एनी के बेटे एडवर्ड और जॉन फिलिप्स को शिक्षित किया इन्होंने। किसने? John Milton ने। इनकी बहन थी जिनका नाम था एनी और उनके बेटा दो बेटे थे। ओके, एक का नाम एडवर्ड था, दूसरे का नाम जॉन फिलिप था। उनको पढ़ाया लिखाया, शिक्षित किया, एजुकेटेड किया। बड़े होकर ये भी लेखक बने और John Milton ने सात साल बिना आंखों के बिताने के बाद, कितने सात साल? सात साल बिना आंखों के बिताने के बाद पुनः सोलह सौ पैंसठ में, 1665 में पैराडाइज लॉस्ट लिखना शुरू किया। और कब? सोलह सौ पैंसठ में, और सोलह सौ अट्ठावन में पूरा किए, लिखना शुरू किया। इसके बाद जो है इनकी लिख करके सोलह, सोलह सौ अट्ठावन नहीं होगा दोस्तों, एक बार को इसे चेकआउट कर लीजिएगा। ओके, यहाँ पर बाय मिस्टेक, लेकिन इसको प्रकाशित करवाया गया दोस्तों, वो सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रकाशित किया गया। देखिए, मैं अपने अनुसार बेस्ट प्रयास करता हूँ कि आपको रियल फैक्ट और ज़्यादातर जो है बेहतरीन से बेहतरीन फैक्ट दिए जाएं। फिर भी अगर कोई मिस्टेक होती है तो ये मैं भी एक ह्यूमन बीइंग हूँ, गलती होना स्वाभाविक है। ओके, आप इनकी इन फैक्ट्स की जो मैं आपको बता रहा हूँ, इनकी सच्चाई को अगर चेक करना चाहते हो तो किसी और सोर्स से भी आप चेकआउट कर सकते हो दोस्तों। पैराडाइज लॉस्ट मूलतः दस किताबों में विभाजित था। शुरुआत में जब उन्नीस सोलह सौ सड़सठ में जब पैराडाइज लॉस्ट का पब्लिकेशन हुआ तो उस समय इसमें दस किताबें थीं, लेकिन बाद में इसको बारह किताबों में विभाजित कर दिया गया। कितनी किताबों में? लगभग बारह किताबों में विभाजित कर दिया गया पैराडाइज लॉस्ट। देखो यहाँ पर ये मिस्टेक है, तो आप छोटी-छोटी मिस्टेक को जरूर देखते रहिएगा दोस्तों। पैराडाइज लॉस्ट का कॉपीराइट सैमुअल सिमोन को फाइव पाउंड में बेच दिए गए। उनकी पैराडाइज लॉस्ट की कॉपीराइट को John Milton ने कितने? पाँच पाउंड में बेच दिया। इसका तीसरा संस्करण कवि की मृत्यु के पश्चात सोलह सौ अठहत्तर में प्रकाशित हुआ। इसके कॉपीराइट को भी सैमुअल सिमोन ने को आठ पाउंड में बेच दिया गया। इस तरह से आपको इतने महान रचना के लिए मात्र अट्ठाईस पाउंड प्राप्त हुए। इतनी बड़ी महान रचना पैराडाइज लॉस्ट के लिए इनको कुल अट्ठाईस पाउंड ही सैमुअल सिमोन्स के द्वारा दिए गए।
इसके बाद John Milton की अंतिम और महत्वपूर्ण रचना सैमसन अगोनिस्ट थी, सैमसन अगोनिस्ट थी, जो कि 1671 में पब्लिश हुई, प्रकाशित हुई। ये एक ड्रामेटिक पोएम थी, ये एक ड्रामेटिक पोएम थी दोस्तों। और इनकी मृत्यु 8 नवंबर 1674 को इनके गुर्दा खराब हो जाने के कारण ओके की वजह से हो जाती है और इनको Saint Giles okay Cripplegate four Street London में दफना दिया जाता है। ये जगह का नाम रखना, याद रखना, क्रिपल गेट फोर स्ट्रीट लंदन में दफनाया गया, सेंट गाइल्स चर्च का नाम था। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आज के लिए इतना ही। ओके, अगले वीडियो का इंतजार करिए, कुछ और John Milton के बारे में बेहतरीन लेकर के आएंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ जी जान लगा करके TGT PGT की तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि इस बार आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी। अगर इस बार बेहतरीन नहीं कर पाए, एक बार ये सोच करके देखिएगा कि हमारा लास्ट एग्जाम 2016 में नोटिफिकेशन आया था, जिसको अभी भी भर्ती कंप्लीट नहीं हो पाई है, और अब नोटिफिकेशन आएगा कब भर्ती मिलेंगी। इसलिए TGT PGT की भर्ती ऐसा तो नहीं कि हर साल आती हैं, 2 3 4 सालों के बाद आती हैं। तो इसलिए इस अपॉर्चुनिटी को हमको जाने नहीं देना है और हर हाल में हमको एक सिलेक्शन लेना ही लेना है। मैं जितनी मदद हो सकेगी मैं उतना हेल्प आपको करूंगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत। ओके, और तैयारी करते रहिएगा।